नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव। मैं आपका आचार्य देव। अपनी चर्चा नक्षत्र सीरीज पे चल रही है। नक्षत्र जिनका कभी क्षरण नहीं होता, नक्षत्र जो सदा सदा के लिए विद्यमान है, नक्षत्र आकाश के वो पथ जो ग्रहों को मार्ग प्रदान करते हैं, नक्षत्र जहाँ पे चंद्रमा अपनी रश्मियों को बिखेरता है, जहाँ चंद्रमा गोचर करता है, उसको हम नक्षत्र कहते हैं। वैसे आकाश पथ पे 85 नक्षत्रों के समूह हैं, या 85 तारों के समूह जिन्हें नक्षत्रों की संज्ञा प्रदान की जा सकती है, किंतु हमारे शास्त्रकारों ने 27 तारों के समूह को नक्षत्र की संज्ञा प्रदान की, क्योंकि यहीं पे ग्रह संचरण करते हैं और इनकी रश्मि लेके आपके जीवन में परिवर्तन लाने वाले हैं। तो नक्षत्र ज्योतिष के आधार स्तंभ है। ज्योतिष वेद का नेत्र है, लेकिन ज्योतिष का नेत्र कौन है? तो नक्षत्र ही तो ज्योतिष के नेत्र है। और प्राचीन काल में नक्षत्रों के आधार पर ही हमारी सारी प्रोडक्शन होती थी। कौन से नक्षत्र में वायु कैसे चल रही है तो आगे प्रकृति क्या करेगी, वर्षा हो रही है तो क्या करेगा, सब कुछ नक्षत्र के आधार पर ही होता था। बाद में हम लोगों ने नक्षत्रों को छोड़ के राशि राशि करने लगे, इसलिए आज ज्योतिष थोड़ी सी भटक गई है। तो ज्योतिष को सही दिशा और दशा देने के लिए नक्षत्रों को जानना अत्यंत आवश्यक है। अब आपकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है, आप मेरे चैनल को सपोर्ट करिए, क्योंकि हम ज्योतिष के मूलभूत सिद्धांतों को लेकर चल रहे हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो देखोगे आप डेफिनेटली पसंद आएगा, मित्रों के जानकारी के लिए शेयर करिएगा। तो आज हम बात कर रहे हैं पूर्व भाद्रपद। पूर्व मतलब पहले से, भद्र मतलब श्रेष्ठ पद ग्रहण किए हुए व्यक्ति को पूर्व भाद्रपद नक्षत्र कहते हैं। 25 नंबर आएगा इसका, 25वां नंबर आएगा पूर्व भाद्रपद का। पूर्व का सुंदर पग, पूर्व का प्राचीन या प्राचीन सुंदर पग, ऐसा शास्त्रकार इसके लिए कहते हैं। आप आकाश पथ पे देखेंगे तीन, तीन सौ बीस डिग्री से लेकर तीन सौ तैंतीस बीस तक का जो जगह है आकाश पथ पे, उसको पूर्व भाद्रपद नक्षत्र कहते हैं। हाँ, गुरु का अंतिम नक्षत्र है, ठीक है ना। देखिए जो ये बड़े लोग हैं ना, जिनको हम बड़ा कहते हैं, इनके बड़प्पन के पीछे बहुत कारण है। हम नॉर्मल कह देते हैं कि बड़े हैं, बड़े होने के पीछे कई कारण हैं। आप देखेंगे तो जो गुरु है ना, गुरु अपने नक्षत्रों को सदैव दो दो राशियों में बांट रखे हैं। गुरु का कोई भी नक्षत्र एक राशि में चलता ही नहीं। तो गुरु महाराज यहाँ पे तीन पग अपने आ, जो है कुंभ में दे रखे हैं, एक पग अपने लिए, मतलब जीवन का 75% सपोर्ट दूसरों के लिए, 25% सपोर्ट खुद के लिए। इसीलिए गुरु गुरु है, दो दो राशियों को सपोर्ट करते हैं। तो गुरु का अंतिम नक्षत्र है, अंतिम। अंतिम क्यों कहा गया भाई? पीछे कारण है ना, अंतिम वार है। गुरु चाहते हैं कि अंतिम बस खत्म, खत्म मतलब मुक्त। गुरु ज्ञान का ग्रह है, ज्ञान मुक्ति देता है, इसलिए बात मुक्ति की होगी। तो यह तीन पद इसके कुंभ में चलेंगे, एक पैर इसका एक पद मीन में चलेगा। ये ध्यान देने वाली बात है। तो यहाँ पे कुंडली में गुरु का प्रभाव होगा और नक्षत्र स्वामी गुरु है, राशि स्वामी शनि है और एक पद में गुरु। तो गुरु एक जगह बहुत सुंदर फल देंगे, तीन जगह भी अच्छे फल देंगे। अब यहाँ पे स्टार्टिंग जब आप कर रहे हैं तो नवांश को देखिए तो मेष नवांश, वृष नवांश, मिथुन नवांश, कर्क नवांश मिलेगा। तो कर्क नवांश में डबल गुरु हो जाएंगे और तीन नवांश में शनि गुरु साथ साथ चलेंगे। ये चीज़ आपको इसलिए ध्यान देना है कि आपकी प्रेडिक्शन टू द पॉइंट सही जाए। ज्योतिष में जब आप फलित कर रहे हैं, ये सारा आप आधा घंटा का वीडियो देखोगे ना, किस लिए देखोगे? आधा घंटे के वीडियो में आपका 20 मिनट का प्रेडिक्शन का पॉइंट मिलेगा, 20 सेकंड का, 20 सेकंड का। लेकिन जो 20 सेकंड का पॉइंट होगा ना, इतना ज़बरदस्त होगा कि अगला आदमी नतमस्तक हो जाएगा। वाह गुरु जी क्या बात है। आप वर्षों वर्ष साधना करते हैं ना, आप जीवन में बीसों साल पढ़ोगे और किसी की कुंडली 10 मिनट बता दोगे तो 10 मिनट जो है ना वो 20 साल में आता है। वो तैयारी है। 4 मिनट की जो दौड़ होती है उसके लिए लोग दो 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 चार चार साल दौड़ते हैं। दौड़ना कितना है, 4 मिनट 10 मिनट, लेकिन तैयारी दसों साल से करते हैं। तो वो यही चीज़ें हैं नक्षत्र, इसीलिए आपको जानना आवश्यक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गुरु इसके राशि स्वामी हैं। अजैक पद इसके देवता हैं, अजैक पद। हाथी जैसा इनका सिर है, एक पैर है इनके पास, नहीं सिर इनका बकरे जैसा है और इनका जो पैर है ना वो पैर हाथी जैसा है। ये अजगर जैसे लगते हैं, कहीं कहीं आग उगलता हुआ सर्प भी इनको कहा गया है। दरअसल यह जिन शिव के गण है ना, ये गणनायक हैं, गणाध्यक्ष हैं, गणनायक हैं, ये गणों के मेन स्वामी हैं। और ये जो रुद्र है, रुद्रों में है, एक रुद्र माना जाता है, शिव के ही स्वरूप माने जाते हैं। पूर्व सुखी पद इस नक्षत्र को कहा गया है। पूर्व पृष्ठा पद भी इस नक्षत्र को कहते हैं। पूर्व सुखी पद या पूर्व पृष्ठा पद इस नक्षत्र को कहते हैं। पूर्व मतलब पूर्व धन भाद्र धन पद, अर्थात पूर्व यानी पहले का, भाद्र यानी सुंदर, पद यानी पाद होता है। पहले का सुंदर पाद मतलब पहले से सुंदरता को ग्रहण किए हुए आप आ रहे हैं। अजैक पद, अज यानी एक पथ, अर्थात एक पैर का बकरा भी इसको शास्त्रकार कहते हैं। पुराणों में वर्णित यह एक देवता हैं, ठीक ना। भारतीय खगोल शास्त्र के अनुसार यह पच्चीसवां आपका नक्षत्र है। यह नक्षत्र शुभ है, यह नक्षत्र राजसिक है, यह पुरुष नक्षत्र है। इसकी जाति जो है ब्राह्मण जाति कही गई है। ब्राह्मण मतलब ब्रह्म तत्व को प्राप्त होना। ब्राह्मण का क्या मतलब है? आप मिश्रा जी है, पाठक है, त्रिवेदी, चतुर्वेदी, पांडे हैं, नहीं, जाति नहीं, ब्रह्म तत्व। ब्राह्मण का मतलब है जो ब्रह्म तत्व को जाने वो ब्राह्मण है। बकाया तो सब जातियों में बटे रहिए, कोई मतलब नहीं है। सिंह योनि है, अब सिंह का तात्पर्य होता है परिवार का रक्षण करना। गण मनुष्य है, मनुष्य गण श्रेष्ठ गण में मानता हूँ, क्योंकि ये उन्नति की विशेष संभावनाएं होती हैं। आदि नाड़ी है, पश्चिम दिशा आ, इसका स्वामी है, द्विआकृत नक्षत्र है, ठीक है ना, द्विआकृत नक्षत्र है, दो तारों वाला यह मंडल जुड़वा शिशु जैसा दिखता है, इसलिए इसे यमल सदृश कहा जाता है। कुंभ राशि जो है ना ऑलरेडी जुड़वा है। कुंभ राशि एक जादूगर राशि है और इसमें जो शतभिषा नक्षत्र है वो जादूगर नक्षत्र है, उसी का प्रभाव इस नक्षत्र पे पड़ता है। कुंभ में दो चेहरा होना, व्यक्तित्व आपका डबल हो जाना, कहना कुछ करना कुछ, आपको समझ ना पाना, ये कुंभ का एक व्यक्तित्व ही है। आपके तीन पद कुंभ में है तो वो चीज़ें आएंगी, डबल चेहरा है आपके पास, युग्म स्वरूप है। एक दो तरह से होगा, एक आध्यात्म भी होगा, एक संसार होगा, ठीक है ना, एक परिवार होगा, एक बाहर का समाज होगा, एक आप दिखाने के लिए हैं, एक और अपने खुद के लिए है। तो इस तरह की चीज़ें लेके चलेंगे। हाँ, इसको शास्त्रकार कहीं कहीं अर्थी के दो बांस कहते हैं। अर्थी जीवन का अंतिम सत्य तो यही है, क्यों आए हैं, क्या करना है, क्या वस्तु यहाँ पे जीना है, क्या वस्तु यहाँ पे मरना है। सच्चिदानंद कहते जिसको, उसमें मुझमें क्या अंतर है, इसका सतत खोज करना सारे धर्मों से बढ़कर है। तो ये यही चीज़ सिखाता है। दरअसल अर्थी का जो दो पैर है ना, वो बताता है कि बेटा निकलने का समय हो गया, निकलने का समय हो गया, तैयारी कर लो। अब यह नक्षत्र मृत्यु के पूर्व की तैयारी का नक्षत्र है। यह नक्षत्र पैकिंग का नक्षत्र है। सीधा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड अगर आपको बताऊं तो इस नक्षत्र में अगर आप आए हैं तो आप मान के चलें कि अब मुक्ति की ओर बढ़ना है। कहाँ बढ़ना है? मुक्ति की ओर, धराधाम से विदा लेना है। दो पैर आ गए हैं, ऐसा कर्म करो कि चारों पैर इकट्ठे हो जाए और निकल जाओ। जब तक आप अपने कर्मा को ख़त्म नहीं करेंगे तब तक आप मुक्त नहीं हो सकते। और ये जो अर्थी के दो पैर है, ये हमारे मृत्यु की बात करते हैं। मृत्यु दरअसल भयावह लोगों ने बना दिया, नहीं मृत्यु तो सुंदर है। मृत्यु के बाद शांति है, मृत्यु के बाद कष्ट तकलीफ, कष्ट और तकलीफ तो जिंदगी देती है दोस्त। घर में जो परेशानी, समाज में परेशानी, वो जब तक आप जिंदा हो तब तक परेशानी है, मरने के बाद कौन सी परेशानी? तो पूर्ण शांति, पूर्ण मुक्ति मृत्यु देती है। मृत्यु का भय लोगों ने क्रिएट कर रखा है और हम जन्म ही लेते हैं मरने के लिए, लेकिन कितनी बड़ी विडंबना है कि मृत्यु को एक भयावह स्थिति में क्रिएट कर दिया गया है। आप ट्रेन में बैठते हो अपने गंतव्य तक पहुंचने के लिए, अब गंतव्य से आपको डरा दिया जाए तो डराने वालों की कमी है। तो एक बार अगर कायदे से मरना आ गया तो जन्म लेना बंद, बस मरना जब तक नहीं आएगा जन्म लेना पड़ेगा। इसके प्रतीक में तलवार है। तलवार का मतलब काट दीजिए, डिस्कनेक्ट कर दीजिए, ख़त्म कर दीजिए। किसको? अपने कर्मा से पूर्व जन्म के पाप को, पूर्व जन्म के माया जाल को काट दीजिए, निकल जाइए।
देवता मैंने बताया कि अजय पद है, ये प्राचीन असुर देवता है। आग का अजगर इसको कहा जाता है। आग का अजगर शिव का रुद्र स्वरूप है। ये देखिए नॉर्मल सी बातें हैं। इसकी खास बात मैं आपको बताऊं तो चलिए एक कुछ पॉइंट और बता देता हूं। एक पाद हिंदू भगवान शिव के एक पैर को दर्शाता है। यह मूलतः दक्षिण भारत और उड़ीसा में पाया जाता है। इसके तीन शास्त्रीय रूप हैं, एक पाद मूर्ति, एक पैर और चार भुजा, एक पाद त्रिमूर्ति, एक पैर शिव का, साथ में ब्रह्मा और विष्णु का धड़, एक पाद भैरव, शिव का अत्यंत भयंकर रक्त बलिदानों का रूपांकन किया गया है। ये तीन स्वरूप हैं। एक और ख़ास बात मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि अगर नॉर्मल ही लेना है तो आप और चैनल पे जा सकते हैं, यहाँ खास क्यों है। हाँ, कभी भी सर्प को देखिए ना, सर्प क्या है, ज़्यादातर घुमा के रखता है। हमारे पास भी एक सर्प आ गया घुमावदार, ठीक है ना, बहुत तगड़ा सा, वे ऐसे ही खिड़की के पास। तो सर्प क्या है, घुमावदार होता है। हमारी जो बहत्तर हज़ार नाड़ियाँ होती हैं घुमावदार होती हैं, ठीक है ना। एक वर्ड आपने सुना है <clears throat> कुंडलनी चक्र, कुंडलनी, कुंड मार के बैठा हुआ सर्प, कुंडलनी मार के बैठा हुआ सर्प, ये दरअसल उसी एनर्जी का प्रतीक है। ये एनर्जी आपके नाभि के ऊपर से उठने के प्रतीक है। आपकी एनर्जी दो तरह से है, या तो आपके नाभि के ऊपर से उठ जाओ, संसार में आत्मा और परमात्मा को कनेक्ट कर लो, या नीचे उठ जा, नीचे चले जाओ, भोगात्मक हो जाओ। तो यह एनर्जी जो है, आग वाली जो एनर्जी है, ये मणिपुर चक्रा से ऊपर उठने की बात करती है। मणिपुर चक्र से आप अपने एनर्जी को ऊपर उठाइए, क्योंकि दो पैर आ गए हैं, दो पैर आने में देर नहीं लगेगा। तो इसके पहले कि सब कुछ खत्म हो, आप कर्म बंधन को काट दीजिए, मुक्ति की ओर बढ़िए। इस चीज़ को यह नक्षत्र बताता है। अगर पॉइंट समझ सके तो जीवन संवर जाएगा। ज्योतिष दरअसल पैसा कमाने का विषय नहीं है। पैसा कमाने के लिए तो कोई भी धंधा करो, पैसा आप कमा ही लोगे। ज्योतिष मुक्ति का विषय है। ज्योतिष परमात्मा को प्राप्त कर लेने का विषय है, क्योंकि षड रिपु आपके काम, क्रोध, मोह, लोभ, माया, मत्सर, ये आपको आगे बढ़ने ही नहीं देते, खींच लेते हैं, तुरंत आ जाओ। इसलिए ज्योतिष का उपयोग अंतिम लक्ष्य के लिए करिए। खैर, तो इस नक्षत्र में अच्छा, अब यह शिव के अत्यंत भयंकर स्वरूप है, रक्त बलिदान मांगते हैं, ठीक है ना। अचानक क्रोध आ जाना, अचानक क्रोध आ जाना, क्रोध बहुत आ जाता है जी, क्योंकि एनर्जी लेवल हाई है और एनर्जी का सही उपयोग नहीं करो करोगे तो क्रोध आ जाएगा। आ, इसको दरअसल दो तरह से देखिए, एक तो अत्यंत शुभ, मैं तो इसको शुभ मानता हूँ। क्यों? क्योंकि मुक्ति आपको देने वाला नक्षत्र है, जो आपको गंतव्य तक पहुंचाने वाला नक्षत्र है, उसको आप अशुभ कैसे मान सकते हैं? ये गंतव्य तक पहुंचाने वाला है। और यह उदयमान ग्रह है, मतलब उदित होता हुआ ग्रह है। आदमी का दो चेहरा इसमें दिखता है। शरीर का अंग पे देखें तो पेट में, तलुए में, जांग में ज़्यादा प्रभाव है। गुण सात्विक गुण, सात्विक गुण को लेकर चलता है। तत्व आकाश मतलब ऊपर की बात करेगा, धराधाम की बात ही नहीं करेगा। पितृलोक, पंछी लोक से ऊपर की बात करेगा। सात लोकों में हम हैं, ठीक है ना। तो जब आप पंछी लोक से ऊपर की बात करने लगते हैं तो लोग आपको पागल कह देते हैं। दरअसल पागल आप नहीं हैं, पागल वो हैं जिनको समझ में नहीं आता। अब कोई एलकेजी के बच्चे से टेंथ क्लास के मैथमेटिक्स की बात करेगा तो बोलेगा पागल है ये। बस इतनी सिंपल सी बात है। चतुर्दशी तिथि भाद्र कृष्ण पक्ष पे इसका प्रभाव पड़ा पड़ता है। और इसके जो ऋषि हैं वशिष्ठ है, वशिष्ठ मतलब विशिष्ट। धिक बलम क्षत्रिय बलम ब्रह्म तेजो बलम बलम, जिनको देख के ये कहा जाता है कि धिक्कार है क्षत्रिय के बल को, ब्राह्मण का जो तेज है वास्तव में वही बल है, और इसी तप बल से ब्रह्मा जी सृजन करते हैं, वही ब्राह्मण का बल है, ठीक है ना। जाप सिद्धि। चलिए कुछ लक्षण आपके क्या क्या शरीर में आपके लक्षण होंगे, उन लक्षणों की बात कर लेते हैं। फिर आपके आ, कर्मा की बात करेंगे, कहाँ से व्यवसाय करेंगे उसकी बात करेंगे, साथ में कौन से ग्रह आपको सपोर्ट, कौन सा नक्षत्र सपोर्ट करेगा और क्या करने से बेहतर होगा, इसमें क्यों आए हो, क्या करना है, क्या वस्तु यहाँ पे जीना है, ये सारी चीज़ें बात करेंगे। तो शास्त्रकार हमारे कहते हैं कि अगर आप पुरुष जातक हैं, जातक हैं तो इनकी एड़ी ज़मीन से ऊपर उठी रहती है, मतलब पैर बिल्कुल सपाट नहीं रहेगा, क्योंकि उठने की बात है ना, अब तो उठ जाना है, अब तो धराधाम से उठना है, और उठना कहाँ है, पैर ही तो उठाते हैं, तो पैर इस चीज़ का प्रतीक है कि अब धीरे से उठना है। मध्यम कद है, चौड़े गाल हैं, गुदेदार ओठ वाला है, जातक शांत प्रिय है, यदा कदा परेशान करेंगे, एनर्जी को डिस्टर्ब करेंगे तो भड़कने वाला है। आर्थिक रूप से थोड़े कमजोर हो सकते हैं, लेकिन सम्मान डेफिनेटली मिलता है। और जो शिव तत्व को, ब्रह्म तत्व को प्राप्त करते हैं उनको अर्थ का बहुत मतलब भी नहीं रहता, ठीक है ना। जो उनको परमात्मा के पास जाना है उनका अर्थ से, माया मोह से दूर ही होना है, ठीक है। आप बड़े बड़े महात्माओं को देखो, बचपना उनका बहुत संघर्ष में बीतता है, बाद में जब वो तप बल से आगे बढ़ते हैं तो बड़े बड़े अरबपति खरबपति उनके चरणों में पड़े रहते हैं। आप इसमें देखें प्रेमानंद महाराज को, कभी खाने को नहीं हुआ करता था, ठीक है ना। आज उनके दर पे अरबपति खरबपति दर्शन के लिए खड़े हैं, बस, क्योंकि उनके पैर जो है उठे हुए हैं। कभी से मौका मिलेगा जरूर देखेंगे उनके पैर उठे होंगे जमीन से। ये ऐसे ही लोग होते हैं। तो स्वनिर्भर, मददगार, दूसरों के मदद करने वाले हैं। स्वादिष्ट भोजन प्रिय, भोजन भट्ट टाइप होते हैं। जातक पक्षहा पक्षपातहीन होता है, मतलब सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, ये भी कहते हैं ठीक है।
ईश्वर भक्त हैं, शास्त्रों के वचनों को पालन करने वाले हैं। शास्त्र ही आपके लिए संविधान है। शास्त्र ने आपको जो कह दिया वो संविधान से कम नहीं है, मितव्ययी है, मतलब फालतू पैसा नहीं खर्च करेंगे। वस्त्र प्रिय हैं, अच्छा पहनना पसंद करेंगे। अवरोध और नफरत को सहन करने वाले हैं। व्यवसाय अगर आप करेंगे तो व्यवसाय में डेफिनेटली आप पारंगत हैं। शासकीय अगर सेवा में आप जाते हैं, शासकीय सेवक हैं, शासन के साथ काम करते हैं तो तीव्र गति से उन्नति करते हैं, क्योंकि डिसिप्लिन में आप काम करते हैं। उम्र के 23 से 34 वर्ष तक अप्रत्याशित उन्नति करते हुए दिखाई देते हैं। पैंता-, चालीस से चौवन के बीच में स्थिरता आ जाती है। जो भाग दौड़ है वो बस लगता है कि नहीं, मूल तत्वों को प्राप्त कर लेते हैं, इसलिए स्थिरता आती है। जब तक मूल तत्वों को नहीं प्राप्त करते तब तक भाग दौड़ लगी रहती है। जब मूल तत्वों को आप प्राप्त कर लेंगे तो भाग दौड़ बंद हो जाएगी। शास्त्रकार कहते हैं आप अच्छे व्यापारी हैं, आप अच्छे कोषालय कार्यकारी हैं, मतलब पैसे इकट्ठा करके पैसे का संचालन बहुत अच्छा कर सकते हैं। गुरु का प्रभाव है तो आप अच्छे लेखक हैं। अब आप नवांश में जाएंगे तो नवांश में वृषभ नवांश मिलेगा तो शुक्र का प्रभाव मिलेगा, तो थोड़ा सा अभिनय अभिनय करना, प्रवचन देना, लेक्चर देना, इस तरह की चीज़ें आपके साथ आएंगी। निश्चित रूप से आप एक अच्छे अध्यापक हैं, आप अच्छे ज्योतिषी हैं, आप अच्छे खगोलविद हैं, एक अच्छे खगोलविद हैं आप। शास्त्रकार कहते हैं कि अगर आप इस नक्षत्र में जन्म लिए हैं तो माता-पिता के दुलार से वंचित हो जाएंगे। दरअसल यह कह देना थोड़ा सा टफ होगा, आपके चतुर्थेश को देखना पड़ेगा। चंद्रमा यहाँ पे बैठे हैं ठीक है, लेकिन चतुर्थ भाव का स्वामी मान लीजिए आपकी कुंभ राशि है और शुक्र अच्छे कंडीशन में है, शुक्र स्वग्रही है, शुक्र अपने से चले गए चतुर्थ भाव में या शुक्र लगन में है, तब आपको माता का सुख मिलेगा। शुक्र छः आठ बारह में चले जाएंगे तब माता के सुख में कमी आ जाएगी। तो कभी भी एक पॉइंट को लेके ज्योतिष मत पढ़िएगा, दो पॉइंटों को मिला के चलिएगा। पिता की विशेषताओं से गर्वित होते हैं, मतलब पिता आपके डेफिनेटली महान होंगे। पिता के जो कर्मा होंगे वो यादगार करने वाले होंगे। तो पिता के गर्व से गर्वित, मतलब पिता के कामों पे आप गर्व कर सकते हैं, किंतु विचारों में मतभेद होता है। पिताजी चाहेंगे तो मेरे अनुसार करो, और आप स्वतंत्र व्यक्तित्व लेके पैदा हुए हो। पिताजी ने आपके समाज में उन्नति प्रदान, उन्नति प्राप्त कर रखी है, आपको आध्यात्मिक उन्नति प्राप्त करना है, इसलिए विचारों में मतभेद स्वाभाविक है। माता कार्यशीला होंगी, इसलिए प्यार से वंचित हो जाएंगे। अच्छा, पॉइंट ये आ रहा है। हाँ, अगर आपका शुक्र आपके कर्मा भाव में बैठ गया, लाभ के घर में बैठ गया, नवम में बैठा, तो यहाँ पे माता जी आपके काम करने वाली होंगी, इसलिए उनके बचपने में जो प्यार आपको मिलना चाहिए उस प्यार से आप वंचित हो जाएंगे।
आ, माता की मृत्यु हो जाएगी ऐसा नहीं है। माता की मृत्यु के लिए बहुत सी चीज़ें देखना पड़ेगी। किसी की मृत्यु कह देना इतना सरल नहीं है, साहस ये गलत, ये ठीक ही नहीं है। मृत्यु की बात नहीं कह सकते। शासकीय सेवक है तो राजस्व अधिकारी हो सकते हैं। अगर आप शासकीय सेवा में जाना चाहते हैं तो राजस्व अधिकार या राजस्व विभाग में आप जाएं तो आपको सफलता बहुत अच्छी मिलेगी। अगर आप जातिका हैं, मतलब स्त्री जाति हैं, तो पुरुष जैसे ही गुण दोष पाए जाते हैं, थोड़े से अंतर जो है आएंगे। शास्त्रकार कहते हैं ना तो मोटी है, ना तो पतली है, लंबी है, ना तो ठीक नहीं है, मतलब मिडिल पॉइंट में रहेंगे। सुंदर मूर्ति होती हैं, कोई कोई गहरे बदन की हो सकती हैं। ईमानदारी और निष्कपटता आपके अंदर दो मुख्य गुण हैं, ये मुख्य गुण है और इस निष्कपटता और ईमानदारी की वजह से कभी कोई मात खा जाओगे। सिर भी कट जाए तो सत्य के मार्ग से न डिगने वाली जन्मजात नेता हैं, दूसरों के आ, काम, दूसरों से काम लेने वाली शक्ति और अधिकार मिलने पर सफल आशावाद के आप प्रतीक हैं। शिक्षा विज्ञान और तकनीक में होने के कारण आप बहुत अच्छे अध्यापिका हैं, बहुत अच्छे सांख्यिक गणित या अच्छे क्वालिटी के ज्योतिष वास्तु अंक शास्त्र के आप जानने वाली हो सकती हैं। जीवन साथी और संतान से विशेष लगाव होगा। गृह कार्य में आप दक्ष होंगे, प्रशासन में प्रवीण होंगे। संतान अत्यंत लाभकारी होती है। यदि आपका जातक रोहिणी, आपका जीवन साथी रोहिणी जातक का हो तो संतानें मात्रा में अधिक होती हैं। हम्म, हम्म, हम्म। थोड़े से बातूनी हैं, थोड़े से स्पष्टवादी हैं, जिद्दी हैं, विलासी हैं, व्यसन, जुआ, नशीले, ये सारी चीज़ें जब पाप प्रभाव आएगा तब आएगा, नहीं नॉर्मल नहीं आएगा। क्या करें, मतभेद वाले सभी कार्य जहाँ पे मतभेद समाप्त करना है कर सकते हैं, अनुसंधान कर सकते हैं। विवाह और यात्रा प्रेम इसमें ना करें। इसमें स्टार्ट किए काम भविष्य में दुख के कारण बन सकते हैं, इसलिए शास्त्रकार कहते हैं कि थोड़ा सा बच के रहना चाहिए, ठीक है ना। आपके मोटे मोटे कर्म देखें तो आप ज्योतिषी हैं, आप गणितज्ञ हैं, आप खगोल शास्त्र के जानने वाले हैं, नगर पालिका नगर निगम में आप काम करने वाले हैं, आप शेयर मार्केट में काम करेंगे, आप दलाल का काम कर सकते हैं। अनुसंधान का कार्य करना, वित्त, बैंक, राजस्व विभाग में काम करना, आप चूँकि यह नक्षत्र गुप्तता को लेकर चलता है, चेहरे को छुपा के लेकर चलता है, तो राह में जा सकते हैं, सीआईडी में हो सकते हैं, आप अनुसंधान के कार्य कर सकते हैं। उत्खनन, बीमा एजेंट, मंदिर, पंचायत, शिक्षक, वकील, न्यायाधीश, राजदूत, राज्यपाल, बहुत अच्छे प्लेनेट हुए तो आप बन सकते हैं।
ये आपके कर्म व्यवसाय है। आपके लिए शास्त्रकार क्या कहते हैं, मैं शास्त्रकारों की बात करता हूँ। तो आपके लिए पहले वाराहमिहिर महाराज क्या कहते हैं। देखिए ये जो हमारे शास्त्रकार हैं ना, इनका जो लेखन है वो पत्थर पे लकीर है, कट ही नहीं सकता। तो वाराहमिहिर महाराज कहते हैं कि जातक हमेशा उद्विग्न और तनावग्रस्त रहेगा, छोटी छोटी बातों पर चिढ़ जाते हैं, शांति की खोज में अक्सर घर से बाहर निकल जाते हैं, बाहरी लोगों पर ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं, वैसे ये लोग चतुर होते हैं। नारद जी कहते हैं, वाराह मिहिर की बातों को लगभग नारद जी भी पुष्टि प्रदान करते हैं। लोग हेकड़ी स्वभाव के होते हैं, विभिन्न स्वांग रचना करना इनकी फितरत हो जाती है। पाराशर महाराज जी क्या कहते हैं, पाराशर जी महाराज कहते हैं कि संकल्प शक्ति आपकी प्रशंसनीय है, आपने जो ठान लिया सो ठान लिया, वो डिगेंगे नहीं, जो आपने कह दिया सो कह दिया, अपनी बात को भी नहीं काट सकते। सामान्यतः ये रात में देर से सोकर सुबह देर से उठते हैं, मतलब देर में रात में दो बजे सोओगे, सुबह आठ बजे जगोगे। रात्रि जागरण इनका जो मुख्य उद्देश्य होता है वो व्यवसायिक उद्देश्य होता है। रात में जागोगे तो ऐसा नहीं है बैठ के काम करोगे, कोई फालतू फिल्म नहीं देखोगे। चुस्त चौकस रहने वाले हिम्मतवार, हिम्मत ताकतवर लोग हैं आप। स्वभाव जटिल होगा, दुर्गम होगा, ठंडा कर कर खाने की आदत होगी, मतलब गर्म खाना नहीं खाएंगे, वो लोग रख दो ठंडा हो जाए फिर खाएंगे। मित्रता या शत्रुता, त्वरित भुगतान ना करके समय आने पर चुकाते हैं। आप इनसे मित्रता करो या शत्रुता, आप इनको गाली दे दो, इनको कुछ कह दो, बोलेंगे ठीक है बेटा, मुझे तुम्हें कब गाली देना है ये मैं डिसाइड करूंगा, तुम्हें प्रसाद मैं कब डिस्ट्रीब्यूट करूंगा इसको डिसाइड मैं करूंगा। बहुत अच्छी क्वालिटी है। आपको कोई कुछ बोल के चला जाए, आप तुरंत नाराज़ हो जाए या प्रसन्न हो जाए, तो इस आदत को चेंज करिए अगर आपको बहुत बड़े लक्ष्य की ओर बढ़ना है, क्योंकि भोंकने वाले तो हर जगह आपको मिलेंगे। तो ऐसे लोगों को डिस्कनेक्ट करिए, ऐसे लोगों को छोड़िए। हाँ, वाराहमिहिर जी कहते हैं कि साझेदारी और आर्थिक संपन्नता, अगर चंद्रमा इस नक्षत्र में हो तो वह साझेदारी और संपन्नता ज़्यादा मिलती है। चंद्र यदि पूर्व भाद्र में हो तो जातक के अंदर जो है जीवन साथी या विपरीत को लेकर थोड़ी सी संभावनाएं ज़्यादा होती हैं। परिवर्तनकारी हैं परंतु दयालु हैं, आदर्शवादी हैं लेकिन थोड़े से भीरु हैं, थोड़े से डरपोक हैं। प्रभाव को व्यक्त करने वाले प्रभावशाली हैं, प्रवक्ता हैं, थोड़ा से चिड़चिड़ापन आ जाएगा जब चीज़ें नहीं मिलेंगी। केंद्र भ्रष्ट होता है, केंद्र भ्रष्ट होता है मतलब आपकी एनर्जी लेवल डाउन हो रही है। अपने अजय पद को, अजय एक पाद को ठीक करिए, भगवान शिव की शरण में जाइए। अगर लगन आपका इस नक्षत्र में चल रहा है, मतलब पूर्व भाद्रपद में आपका लग्न ही चल रहा है, तो जातक सुवक्ता होगा, मतलब सुंदर बोलने वाला होगा, दार्शनिक होगा, कामातुर होगा, निरंतर निवास बदलने वाला, मतलब एक जगह नहीं रहेंगे, आज यहाँ है कल वहाँ है। यात्रा के शौकीन होंगे, राज्य से धनी होंगे, मतलब सरकारें आपका सपोर्ट करेंगी। अपने कार्य में व्यस्त रहेंगे, दीर्घायु होते हैं, ठीक है ना, क्या होंगे, दीर्घायु होते हैं। चलिए चंद्र महाराज के चतुर्थ चार चरणों की हम बात कर लेते हैं। चंद्रमा महाराज यहाँ चार चरणों में चलेंगे तो क्या फल देंगे।
पहले चरण में आपको मेष का नवांश, दूसरे में वृषभ का नवांश, तीसरे में बुध का नवांश और चतुर्थ में चंद्रमा का नवांश मिलेगा। चार नवांश मिलेंगे। तो आपके ऊपर प्रभाव किसका पड़ेगा? गुरु का प्रभाव पड़ेगा, शनि का प्रभाव पड़ेगा। तो प्रथम चरण में है तो परिवर्तनकारी परंतु दयालु हैं। परिवर्तनकारी मेष राशि है ना, परिवर्तनकारी दयालु हैं। बात बात पर चिढ़ जाने वाले हैं। मेष का प्रभाव अगर एक बार में काम नहीं होता ना तो चिड़चिड़ापन आ जाता है, थोड़ी सी निराशा आ जाती है। आप सेना में जा सकते हैं, खासकर नेवी में आप जा सकते हैं, वायुसेना में जा सकते हैं। वायुसेना और नेवी आपके लिए बनी हुई है। हवा में उड़ेंगे ना, वायु तत्व में जा रहे हैं तो हवा में उड़ा देंगे, हवा में आप लोगों को उड़ाएंगे। यहाँ पे इस तरह की चीज़ें आपको लाभकारी होंगी। सेकंड चरण में जाएंगे तो आपको सेकंड चरण में वृषभ नवांश मिलेगा, मतलब शुक्र का नवांश मिलेगा, शनि और गुरु, दो दो गुरु इकट्ठे हो गए तो आध्यात्मिक गहराई से युक्त हो जाएंगे। निश्चित रूप से आध्यात्म आपके अंदर प्रकट हो रहा है। शांति की खोज में घुमक्कड़ होंगे। बाहरी लोगों से विशेष कर कर दूसरे विपरीत लिंगी पे आपका पैसा खर्च होगा। अंतर्ज्ञानी होंगे, निर्भीक वक्ता होंगे, जो बोलना है मुंह पे बोल देंगे, जिसको जो टेढ़ा करना है टेढ़ा कर ले। अच्छा, और शास्त्रकार कहते हैं कि ठिठोलिया होंगे, किसी के नहीं सुनने वाले होंगे, सोच समझकर ही काम करने वाले होंगे, जिद्दी स्वभाव होंगे और अगर आप इनको परेशान करोगे तो अहित करने वाले। बैल है भाई, वृषभ है, वृषभ नवास, लात भी मारेगा, सींग भी मारेगा, दोनों मार देगा। वहीं यदि आप तीसरे चरण में आपने जन्म लिया है तो धनवान होंगे, कार्य करने में चतुर होंगे, बहुत अच्छे क्वालिटी के लेखक होंगे, बहुत अच्छे क्वालिटी के वक्ता होंगे। आप बैंक में अच्छा काम कर सकते हैं। राजस्व विभाग आपके लिए ही बना हुआ है, पत्रकारिता आपके लिए बनी है, शोध का कार्य आपके लिए बना हुआ है। तो यहाँ पे अध्यापन का कार्य, लेखन का कार्य दक्ष होता है। स्त्रियों पे कहते हैं विपरीत, मतलब विपरीत लिंगी पे धन लुटाने वाला, दूसरों को एक पैसा भी नहीं देने वाला, धन का पक्का होता है भाई, बुध है, बुध चालाक होता है, बेवजह पैसा नहीं खर्च करता। हम्म। या एक्चुअली तृतीय चरण में है तो बाहर से देखने में दुष्ट है, लेकिन अंतर अंदर से अच्छे हैं, अंतरंग दयालु, दो जीवन साथी हो सकते हैं। वास्तविक विवाह सुखी रहेगा, बच्चों और पति के प्रति समर्पित रहेंगे आप, जीवन साथी के प्रति समर्पित रहेंगे। चतुर्थ चरण में है तो जातक कर्क का प्रभाव ले लेगा, तो जातक सुंदर है, शांति का अन्वेषक है। किसका अन्वेषक है? शांति का अन्वेषक। भाई शांति से रहने दो, शांति से रहो। आध्यात्मिक रहस्य ज्ञानी है, अध्यात्म का है और रहस्य को जानने वाले। रहस्य कौन सा? आत्मा और परमात्मा के बीच गैपिंग को कैसे खत्म करेंगे, मुक्ति का मार्ग कैसे निकलेंगे, इस रहस्य को कि कर्क में गुरु महाराज उच्च के होते हैं, सदैव याद रखिएगा, कर्क राशि में गुरु उच्च के होते हैं, लेकिन मूल अपने राशि से आठवें जाने के पश्चात उच्च के होते हैं। बहुत गहरा साइंस है इसमें।
धनु से गुरु महाराज जब आठवें जाते हैं तब उनको उच्चता मिलती है, ठीक है ना। मतलब आप अपने मूल तत्वों को मार दो तब आपको उच्चता मिलेगी, तब आपको मुक्ति मिलेगी। अहंकार को लेकर चलोगे तो मुक्ति नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे जो ये चतुर्थ चरण है इसी को बताने वाला है। संकल्प शक्ति मजबूत होती है, देर रात तक काम करने वाले और देर सुबह देर से उठने वाले, क्योंकि आपको अपनी योजनाओं पे सफलता प्राप्त करना और रात्रि निर्माण का है। रात्रि में जो लोग जागते हैं ना, वो सृष्टि बदलते हैं, वो परिवर्तन ला देते हैं। तो रात्रि जागरण बहुत आसान नहीं है, ठीक है ना। हाँ, फिल्म देखने के लिए बात अलग है। तो इस नक्षत्र पे इस तरह की चीज़ें आती है। इस नक्षत्र पे एक और पॉइंट को हम पकड़ते चलेंगे, चूंकि गुरु का नक्षत्र है और हम आगे बढ़ेंगे तो और चीज़ों को पकड़ेंगे, लेकिन गुरु को थोड़ा सा पकड़ लेते हैं। शुक्र, तो इस नक्षत्र की खास खास बातें ये हैं कि यह नक्षत्र गुरु का है और यह नाभि से ऊपर उठने का है। यह मुक्ति का नक्षत्र है और इसमें मृत्यु के दो पैर, मतलब मृत्यु का पूर्वाभास है। अब आप जाने वाले हैं, मुक्त हो जाने वाले हैं। एकादश भाव समस्त कामनाओं की पूर्ति का घर है, इसलिए अब आप कामनाओं की पूर्ति करके धीरे से निकलने वाले हैं। यह एक वृद्ध नक्षत्र है, या वयोवृद्ध है, ज्ञान की प्राप्ति का नक्षत्र है और गुरु का अंतिम नक्षत्र है, इसलिए गुरु को जो कुछ ज्ञान प्राप्त करना है गुरु दे देंगे। गुरु के चारों चरणों में यहाँ पे बता दूंगा कि अगर गुरु यहाँ चार चरण में बैठे हैं और ग्रहों का मैं बाद में वीडियो बनाऊंगा, नहीं वीडियो अत्यंत लंबा हो जाएगा। तो गुरु महाराज अगर प्रथम चरण में है तो उद्विग्न है, बात बात पर चिढ़ने वाले हैं, विपरीत लिंगी पे पैसा खर्च करने वाले हैं, रति कार्य करने वाले, तनावग्रस्त हो सकते हैं, क्योंकि मेष का प्रभाव आएगा ना, तो मेष खींचता है। वहीं दूसरे चरण में अगर आप हैं, ठीक है ना, अच्छा, अन्यत्र कुछ शास्त्रकार कहते हैं कि यहाँ पे आप दार्शनिक होंगे, सर्जन होंगे, साधारण परिवार में उत्पन्न होने के पश्चात अपने श्रेष्ठ प्रयासों से आप बहुत ऊंचा मुकाम हासिल करेंगे। द्वितीय चरण में अगर आप हैं तो भटकने वाले होंगे, विपरीत लिंगी के बहलावे फुसलावे में आके धन खर्च करने वाले होंगे, दूसरों को धन देने वाले होंगे, अदालत में नौकर होंगे, अपनी विशेषताओं से क्षेत्र में प्रमुख हो सकते हैं। तीसरे चरण में हैं तो छोटी छोटी बातों पर चिढ़ने वाले हैं, दृढ़ संकल्प शक्ति वाले हैं, वास्तविकता को चढ़ा बढ़ाकर बताने वाले हैं, हेकड़ी युक्त है, मौके की तलाश में रहने वाले हैं। आप अच्छे परिवार से हैं, धन संपत्ति से समृद्ध होंगे। प्रशिक्षण के अलावा अन्य कार्य क्षेत्रों में आपका काम होगा। ये गुरु का मैं प्रभाव बता रहा हूँ। चतुर्थ चरण में है तो आप मानसिक रूप से परेशान हैं, चिकनी चुपड़ी बातों में आके आप धन लुटाने वाले हैं, देर रात तक कार्य करने में अभ्यस्त हैं, सुबह देर तक सोने वाले हैं, दीर्घ कार्यकारी हैं, मौके की तलाश में रहने वाले हैं, समय पर बदला लेने के हैं, आप वैज्ञानिक हैं, अच्छे औद्योगिक क्षेत्र में प्रमुख हो सकते हैं, प्रशासक हो सकते हैं, वित्तीय विभाग में या तत्व मीमांसा के जानकार आप हो सकते हैं। ठीक, दो तीन चीज़ों को ध्यान रखिएगा। अब आपके पास दो चेहरे हैं, एक चेहरा प्रेम को दर्शाएगा, एक चेहरा कठोरता को दर्शाएगा। आपका व्यक्तित्व ऐसा है कि परि घर को ऑफिस नहीं ले जाएंगे और ऑफिस को घर नहीं लाएंगे। कुछ लोग समाज में इतने बढ़िया होते हैं, ऑफिस में कितना टेंशन हो घर पे नहीं लाते, घर का टेंशन ऑफिस में नहीं लाते। कुछ लोग एकदम मूर्ख होते हैं, वो घर में बैठ के आपको ऑफिस में टेंशन दे देंगे, ऑफिस में बैठे हैं, ऑफिस में बैठे बैठे घर में टेंशन देंगे। तो ये नक्षत्र इस चीज़ को बताता है कि आप परिस्थितियों को सामंजस्य बनाएंगे, जो चीज़ें जहाँ की हैं वहीं डिस्कनेक्ट करके आगे बढ़ेंगे। तो दो जो चेहरा है, एक में कोमलता है, एक में थोड़ा सा टफ है, कठोरता है, क्योंकि समाज में जीना है तो दोहरा चेहरा लेके जीना पड़ेगा, ठीक है ना। काम, क्रोध, मद, लोभ, मत्सर, इन सबको काटने के लिए आपके पास प्रतीक चिन्ह में तलवार दी गई है। मतलब आप अपने कर्मा की वजह से विगत जन्म के कर्मा को काट के मुक्ति की ओर बढ़ जाइए, क्योंकि अर्थी के दो पैर यही बताते हैं कि आपको इस जीवन में मुक्त होने के लिए ही भेजा गया है। खास पॉइंट है, मैं पहले ही लाइन में बोला था, आध्यात्मिक पक्ष को सदैव प्रबल रखिएगा, क्योंकि हम पैदा ही होते हैं मरने के लिए, मुक्त होने के लिए। तो मुक्ति हमारा प्रथम उद्देश्य है। अजय पद शिव तांडव जो है, भगवान शिव जो तांडव करते हैं ना, तो एक ही पैर पे करते हैं, दो पैर पे तांडव कभी नहीं करते, एक ही पैर पे करते हैं। और ये नक्षत्र का जो देवता है उसके एक ही पैर है, मतलब तांडव भी होगा, ठीक है ना। व्यवस्थाओं में लाने के लिए तांडव किस लिए होता है? जो प्रकृति में अव्यवस्था हो जाती है उसको व्यवस्थाओं में लाने के लिए एक पैर पे तांडव करते हैं। स्वामी रामकृष्ण परमहंस का जो चंद्रमा था वो इसी नक्षत्र में था, ठीक है ना। स्वामी रामकृष्ण परमहंस विवेकानंद जी के गुरु जी साक्षात काली माता से वार्ता करते थे। तो आप उपासक हो सकते हैं, आप काली के उपासक हो सकते हैं, इष्ट से साक्षात बात कर सकते हैं, ये शक्ति है आपके अंदर। और कुछ खास पॉइंट मैं आपके लिए बता देता हूँ। जैसे यहाँ आपका अब नक्षत्र है पच्चीसवां, ठीक है ना। दो नक्षत्र इसके बाद और बचते हैं, दो नक्षत्र और बचते हैं। तो सातवां जो नक्षत्र है वो आपके कर्म व्यवसाय का है। आप इस नक्षत्र के काम करिए, साथ में आप पुनर्वसु से रिलेटेड वर्क करिए, आपको सफलता मिलेगी। पुनर्वसु से रिलेटेड वर्क में आपको सफलता मिलेगी। अगर आपको इसमें सफलता नहीं मिल रही है तो आप पुनर्वसु से संबंधित काम करना शुरू करिए, आपको सफलता मिलेगी। अब देखिए, ये जो नक्षत्र है ना, गुरु का नक्षत्र है, और इसके शास्त्रकार जो पौधा बताते हैं आम, तो अगर आम का पौधा आप लगाते हो तो आम जैसे पुष्पित पल्लवित होता है वैसे जीवन आपका पुष्पित पल्लवित होगा। बांस का पौधा लगाओगे तो आपका कर्म और व्यवसाय पुष्पित पल्लवित होगा। कृष्णा अगरू का पौधा लगाओगे तो आपका भाग्य पुष्पित पल्लवित होगा। देखिए, प्रकृति का समर्थन करते चलिए। मैं को कहूँगा कि आप अपने हर बर्थडे पे कुछ करो या ना करो, एक पौधा जरूर लगाओ। आप अपने नक्षत्र का पौधा लगाओ, देखो जीवन में जैसे आपका कितना इजीली ढंग से जीवन में सारी चीज़ें कनेक्ट होंगी। करके तो देखिए मित्र, प्रकृति ही तो है जो परमात्मा से कनेक्ट करती है। तो प्रकृति से जुड़िए, परमात्मा से कनेक्ट हो जाएंगे।
और आपके लिए क्या खास बता दें? हाँ, आपके लिए और खास बता दें कि इस नक्षत्र में आपने क्यों जन्म लिया है, इस नक्षत्र में आने के पीछे कारण क्या है। ठीक, तो इस नक्षत्र में आने के पीछे जो कारण ये है कि विगत जन्म में जो आपके कर्मा है ना, बेहतर है, और विगत जन्म में आप लोगों की हेल्प के लिए गए हैं, विगत जन्म में लोगों की आप हेल्प किए हैं, आप अपना भी परिवार को चलाएं और दूसरों के परिवार को चलाएं हैं, खुद का सपोर्ट किए हैं, दूसरों को सपोर्ट किया है, खुद के लिए मार्ग प्रशस्त किया है, दूसरों के लिए मार्ग प्रशस्त किया है। आप विगत जन्म में बहुत अच्छे टीचर थे, विगत जन्म में बहुत अच्छे काउंसलर थे, विगत जन्म में लोगों के हित के लिए काम किया है, लोगों ने आपको ठग लिया है, लोगों के हित के लिए आपने काम किया है, आपको सही टाइम पे लोगों ने फीस नहीं दी है, सही टाइम पे शुल्क नहीं दिया है, लोग आपको यूज़ करते रहे हैं, लेकिन आप अनवरत रूप से काम करते रहे हैं। बहुत अच्छे क्वालिटी के टीचर थे, आध्यात्मिक गुरु थे, धर्म उपदेशक थे, परिवार को आगे लेके चलने वाले थे, लेकिन आपके अंदर धर्म और आत्मा, संसार और आध्यात्म दोनों एक साथ चल रहे थे। उसका पुरस्कार स्वरूप आपको परमात्मा ने इस जीवन में, इस नक्षत्र में भेजा है और अब धीरे से निकलना है। तो चलिए, आशा करता हूँ ये चीज़ें आपको पसंद आई होंगी। तो खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए और राधे राधे करते रहिए।